nutricharge men पर हमने वीडियो बनाया है, इसमें हमने उसके बारे में जानकारी दी है। nutricharge view के बारे में हमने जानकारी दी है और आज हम बताने जा रहे हैं कि वेज ओमेगा क्या चीज़ है। nutricharge तो वो एजेंसी है, वो कंपनी है जो हमें वेज ओमेगा को देती है, लेकिन ये वेज ओमेगा होता क्या है? जैसे प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन, यानी हम जानते हैं कि भाई हमें मिनरल चाहिए, प्रोटीन चाहिए, कार्बोहाइड्रेट चाहिए, विटामिन चाहिए, ये सब हम जानते हैं हमारे शरीर को चाहिए। लेकिन कभी-कभी हम भूल जाते हैं कि omega 3 fatty acids की हमारे शरीर को कितनी ज़रूरत है। इस, इसकी ज़रूरत हमारे शरीर को इसलिए ज़्यादा हो जाती है क्योंकि हमारा शरीर इसको खुद नहीं बनाता, लेकिन उसको ज़रूरत पड़ती है। तो इसके लिए हमें कुछ ऐसी चीज़ें बाहर से खानी पड़ती हैं, कुछ ऐसी चीज़ें लेनी पड़ती है जिनमें omega 3 fatty acid मिल रहा होता है। तो इसी को बोला गया, इसलिए सिर्फ हेल्दी फैट माना जाता है जो स्वास्थ्य के लिए कई तरह से फ़ायदेमंद है। शरीर में इसकी कमी से स्किन ड्राई हो जाती है, किसी की रूखी रूखी स्किन हो जाती है, डेंड्रफ हो जाता है अगर आपने कभी ऑब्जर्व किया होगा, या फिर बालों का भंगुर होना, बाल झड़ने लग जाते हैं। इसके अलावा अवसाद, जोड़ों में दर्द, थकान, कमजोरी, अनिद्रा, नींद नहीं आना, मूड स्विंग होना, इस तरह की जो कंडीशंस होती हैं, आंखों में सूखापन, नाखून कमजोर हो जाते हैं, ये सब का जो प्रमुख कारण है, कहीं ना कहीं उसका एक प्रमुख कारण omega 3 fatty acid की कमी होता है। शरीर इसको खुद नहीं बनाता, हमें कुछ ऐसी चीज़ें खानी चाहिए जिनसे हमें omega 3 fatty acid मिलता है, लेकिन हमें इस बारे में जानकारी नहीं होती है तो हम अपनी डाइट में से शामिल नहीं करते हैं और इससे फिर ये ये तरह के हमें नुकसान होते हैं। आज इसी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ये जो वेज ओमेगा है ये क्या है। अब हमें बेसिकली अगर आप कोई पूछे कि omega 3 fatty acid हमें चाहिए कहाँ से मिलेगा, आपने बता तो दिया कि इससे दिक्कत क्या होती है, लेकिन मिलेगा कहाँ से, क्या खाएं हम इसके लिए? तो ज़रूरी है कि आप omega 3 fatty acid के लिए सबसे बड़ा जो स्रोत आज की डेट में है वो है अंडे, fish oil, फैट वाली मछली जैसे सालमन फिश होती है जो, उसमें अच्छी मात्रा में फैट पाया जाता है, ट्राउट और टूना को माना जाता है, ये मछलियों के प्रकार है। तो कुल मिलाकर अंडा या मछली खाओ या मछली का जो तेल होता है वो खाओ, और आज की डेट में बाजार में मिलता है आसानी से। omega 3 fatty acid उसे कहते हैं, कीमत बहुत ज़्यादा है। देखिए सर, कीमत की कीमत नहीं है, असल में यह है कि कोई लोग ऐसे भी हैं जो नॉन वेजिटेरियन नहीं है, जो कहते हैं यार हमें दूसरे की जीव हत्या से हमें जो पुण्य मिलेगा वो हमें नहीं चाहिए फ़ायदा, हम नहीं चाहते कि हमें एक वेजिटेरियन इंसान है, क्या हमारे लिए कोई सुविधा नहीं है इस चीज़ की। तो जो नॉन वेजिटेरियन है वो अपनी पूर्ति तो इन इन चीज़ों से कर लेते हैं जो सामने आपको दिखा दी है। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो वेजिटेरियन हैं, जो बोलते हैं यार हम वेजिटेरियन, लेकिन हमें फिर भी अगर omega 3 fatty acid लेना है तो क्या हमें करना क्या पड़ेगा, तो उसी का मैं आपको जवाब दे रहा हूँ। सबसे पहले omega 3 fatty acid जरूरी क्यों है शरीर के लिए? ये एक ऐसा पोषक तत्व है जो सूजन को कम कर सकता है, खून में गंदे ट्राइग्लिसराइड्स को कम कर सकता है, ये इसका मुख्य काम है। जो ट्राइग्लिसराइड ब्लड में हमारा बनता रहता है, एक तरह का वेस्ट इसे समझ सकते हो, उसको हटाता है। क्योंकि अगर ये उसको नहीं हटाएगा तो आप ऐसे समझिए कि जैसे ना, मैं आपको दिखाता हूँ एक सेकंड जरा, जैसे ये वेन्स होती है हमारे शरीर की धमनियाँ या फिर हमारे शरीर की शिराएं जो होती है जहाँ से खून बहता है। अब इसमें क्या होता है कि ट्राइग्लिसराइड्स वगैरह, यानी कि आप ऐसे समझ समझ लीजिए कि जैसे ना कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारे ब्लड को फ्लो करने से रोकती है, यानी कि ये एक तरह से ऐसी अवांछनीय पदार्थ हैं जो हमारे इस खून में मिल जाते हैं जिससे खून के फ्लो होने में दिक्कत होती है। और इससे अंत में होता क्या है कि जो हमारा हार्ट है उस हार्ट से खून को जब पंप करना पड़ता है तो इस रुकावटों के कारण खून खून अच्छे से पंप नहीं हो पाता। इसी से ब्लड की क्लॉटिंग होती है, जो हार्ट स्ट्रोक्स आते हैं, हार्ट अटैक की जो समस्या होती है उसका प्रमुख कारण यही होता है। क्या? ट्राइग्लिसराइड, गंदा ट्राइग्लिसराइड, यानी कि जो बैड ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं। तो इन ट्राइग्लिसराइड्स को खत्म करना है तो omega 3 fatty acids हमें लेना चाहिए। एक बात ये हो गई। अब सवाल ये आया कि भाई जो शाकाहारी लोग हैं, जो वेजिटेरियन है, वो कहाँ से लें? तो उसका जवाब मैं आपको देता हूँ। उसका जवाब है ये वेज ओमेगा, nutricharge का वेज ओमेगा, nutricharge के द्वारा ये प्रोवाइड कराया जाता है। इसका नाम वेज ओमेगा इसलिए रखा गया क्योंकि ओमेगा प्रोवाइड तो करता है लेकिन वेज फॉर्म में, वेज फॉर्म में। अब सवाल आएगा कि वेज फॉर्म में मतलब ये क्या, ये कुछ दिख तो रहा है कि सॉफ्ट जेल कैप्सूल्स हैं। देखिए सर ये पहचान होती है वेज की ना, अगर आप देखोगे तो ग्रीन कलर से अगर आपको दिखेगा तो रेड कलर से अगर आपको दिखेगा तो नॉन वेजिटेरियन होता है, ग्रीन कलर वेजिटेरियन होता है। अब सवाल ये है कि ये वेजिटेरियन तो है लेकिन किस चीज़ से बना हुआ है, ये क्या चीज़ डाल दी आपने इसके अंदर? तो इसका जवाब है कि what is the source of omega fatty acid. Omega fatty acid जो आप बात कर रहे हो nutricharge का, उसका सोर्स क्या है? तो ये देखिए इसका सोर्स है क्या, लाइनम यूसी टाइटेसीमम, ये इसका नाम है। अब आप बोलोगे अरे ये कौन सा नाम है, ये सर इसका साइंटिफिक या बोटेनिकल नेम है। असल में अगर मैं आपको इसका नाम लिखकर बताऊं तो आप बोलोगे अरे ये तो हम जानते हैं, ये तो घर घर में जानता है हर बच्चा इसे। यह है अलसी। अलसी को हम हर कोई जानते हैं, ये इसका साइंटिफिक नाम था, नीचे जो लिखा हुआ है बोटेनिकल नेम। कुल मिलाकर जो अलसी है, जो अलसी का पौधा है, जो कि ठंडे प्रदेशों में, जो शीतोष्ण प्रदेश होते हैं वहां पर ये उगता है, उस प्लांट से निकाला गया है। और अलसी एकमात्र ऐसा पौधा है वेजिटेरियन में जिसमें सबसे ज़्यादा आपको omega fatty acid, omega three fatty acid मिलता है। तो ये कुल मिलाकर उस अलसी का जो एसेंस है वही आपके सामने रखा हुआ है, जो आपको दिखाई दे रहा है nutricharge veg omega की फॉर्म में, जो सॉफ्ट जेल कैप्सूल्स आते हैं। सवाल उठता है कि अच्छा आपने बता दिया कि अगर हम ये खाएंगे तो हमारे हार्ट स्ट्रोक्स की प्रॉब्लम जो होती है या ब्लड शुगर का जो लेवल होता है वो चीज़ें, या ट्राइग्लिसराइड बनना कम होता है उसको ख़त्म करता है ये वेज ओमेगा। ये ठीक है, ठीक है, चीज़ें सही है, लेकिन अब ये बताइए कि इसे लेना कैसे है। लेना इसे कैसे है कि 200 सौ एम एल वाटर, कुल मिला के मोटा मोटा एक गिलास पानी के साथ, यानी एक गिलास पानी आप पी लें, उसके साथ इसकी एक सॉफ्ट जेल कैप्सूल को लें और एक गिलास पानी पी लें, बस ये इसका तरीका है। इसका सजेस्टेड यूज़ यही है कि एक वेजिटेरियन सॉफ्ट कैप्सूल को आपको डेली लेना है ब्रेकफास्ट के बाद, यानी आपका नाश्ता करने के बाद आप एक, एक इसकी सॉफ्ट जेल कैप्सूल ले सकते हो। अब कुछ सवाल ऐसे जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, यानी कि लगातार पूछे जाते हैं लोगों के द्वारा, तो उसको मैंने यहाँ पर ले लिया है। वो क्वेश्चंस कुछ इस तरीके के हैं। सबसे पहले कि इसके लिए एज क्राइटेरियन क्या है, यानी कितनी उम्र होनी चाहिए इसको लेने के लिए, क्या कोई सीमा है? जी सर बिल्कुल सीमा है। 12 साल से नीचे के बच्चों को आप इसे नहीं देंगे, कि 12 साल से ऊपर के लोग इसे ले सकते हैं, ये आप ध्यान रखें, 12 साल से छोटों को नहीं देना। दूसरी बात, कि nutricharge veg omega के बेनिफिट क्या है, क्या लाभ क्या मिलता है इसको लेने से। जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, लेकिन ये फिर भी बोल रहा है कि कोलेस्ट्रॉल और जो ट्राइग्लिसराइड लेवल रहता है उसको रिड्यूस करता है। यानी कि अगर आप देखें जो कोलेस्ट्रॉल रहता है, जो बैड कोलेस्ट्रॉल रहता है, इसके बारे में मैंने पहले भी बताया था जब मैंने आपको ऑयल के बारे में बताया था। कोलेस्ट्रॉल और जो ये, ये ट्राइग्लिसराइड्स लेवल रहता है इनको ये कम करता है, जिससे हार्ट डिजीज़ के होने का यानी कि हृदय संबंधी जो बीमारियां होती हैं उनके होने का खतरा कम हो जाता है। क्योंकि मैंने आपको बताया हृदय की बीमारियां होती ही तब है जब खून गाढ़ा हो जाता है, उसमें ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाता है, खून को बहने में दिक्कत होती है, तो वहीं से हार्ट की डिजीज स्टार्ट होती है। इसका बड़ा कारण कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना, ट्राइग्लिसराइड का बढ़ना होता है, और वो लेवल को कम करने में ये nutricharge veg omega हेल्प कर रहा है। इसके बाद ये आपके ब्लड शुगर को के लेवल को और आपकी जो बोन हेल्थ होती है यानी हड्डियों की वो जो होती है समस्या उसको, और स्किन को, नेल्स को, मैंने आपको बताया था नेल्स कमजोर पड़ जाते हैं अगर ये चीज़ें नहीं होती है। हेयर के लिए बेनिफिशियल क्यों है? क्योंकि मैंने बताया था स्किन ड्राई हो जाती है अगर आपको उसकी कमी है। कई लोग बोलते हैं हमें डेंड्रफ हो रहा है, डेंड्रफ के लिए वो तरह तरह के शैम्पू यूज़ कर रहे हैं। शैम्पू तो एक बाहरी तरीका है, अंदर से प्रॉब्लम आ रही है। अंदर से क्या प्रॉब्लम है? आपके पास omega three acid fatty acid नहीं बन पा रहा शरीर के अंदर, वो बनता ही नहीं है। इसका मतलब आपके फूड में नहीं आ पा रहा वो डाइट में। तो अगर आप लेते हो तो उससे आपकी हेयर ग्रोथ अच्छी होगी, आपकी हेयर की जो प्रॉब्लम्स होती है वो शॉर्ट आउट होगी, स्किन रूखी नहीं रहेगी, वो आपकी रूखी स्किन की जो समस्या है उसका कारण भी वही है। नेल्स कमजोर होंगे, किसी के नेल्स टूटते रहते हैं उनको समस्या होती है, उसका कारण भी यही है। तो ये आप समझ सकते हैं, इससे फायदा है। अभी ये है कि कोई पूछता है कि हम कितने समय तक लें इसे। देखिए सर, ये ऐसी चीज़ है जब तक आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तब तक आप इसे लेते रहें, क्योंकि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और एक ऐसी चीज़ है जो शरीर को हर एक दिन चाहिए। जैसे क्या है ना कि हम बोलें कि यार हम खाना कब तक खाएं, अरे जब तक हम चाहते हैं कि हमारा शरीर स्वस्थ रहे तब तक हम खाना खाएं, वैसे ही चीज़ है, तब तक हम nutricharge veg omega को लेते रहें। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन ये शरीर को जो ज़रूरतें होती है उसकी पूर्ति करता है। अगर हम ऐसी चीज़ें हमारे खाने में पहले से मौजूद है कि यार अलसी वगैरह हम रोज़ डेली लेते हैं, इस तरह की चीज़ें, अंडे, मांस, सब्जी, ये इस तरह की फ़िश वगैरह हम लेते हैं, तब तो एक बारी के लिए हम बोल सकते हैं कि इसकी ज़रूरत उस हिसाब से उतनी ज़्यादा नहीं है। लेकिन जो लोग शाकाहारी हैं, जो इस चीज़ों को नहीं लेते, उनके लिए तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। अभी do I need to consult a physician, क्या आपको किसी डॉक्टर से, फिजिशियन से मिलने की ज़रूरत है इसको लेने से पहले? देखिए, अगर आपको कोई पहले से मेडिकल कंडीशंस अगर कोई ऐसी है कि सफ़र कर रहे हैं आप किसी चीज़ से, कोई आपको बीपी की प्रॉब्लम है या फिर आपको कोई हार्ट डिजीज़ है, मतलब अगर ना हो, अगर किसी को, मैं कह रहा हूँ कि अगर किसी को है, अगर किसी को है तो ऐसी स्थिति में उनको एक बार अपने फिजिशियन को कंसल्ट करना चाहिए। और डॉक्टर्स खुद रिकमेंड करते हैं इस चीज़ को। वैसे तो उन्होंने ज़रूर आपको पहले भी किया ही होगा इस चीज़ के बारे में, लेकिन हो सकता है जो आप पहले से ले रहे होंगे या जो भी कोई इंसान पहले से ले रहे होंगे वो नॉन वेज टाइप की हो, वो मजबूरी में ले रहे होंगे कि यार हम वेजिटेरियन है फिर भी हम ले रहे हैं, तो आप अपने डॉक्टर्स को अगर दिखाएंगे तो वो आसानी से आपको बता देंगे, वो रिकमेंड आपको कर देंगे आपकी मेडिकल हिस्ट्री के अकॉर्डिंग।
ये बोलता है कि क्या वेज ओमेगा जो आपने लिया है क्या ये थायराइड प्रॉब्लम को कंट्रोल कर सकता है? तो इसका जवाब यह है कि जो omega 3 fatty acids होता है इसका एक प्रमुख काम ये भी है कि ये हार्मोन्स जो होते हैं उनके इम्बैलेंस को रोकता है। यानी कि जो हमारे शरीर में अलग-अलग तरह के हार्मोन्स होते हैं, हार्मोन्स होते हैं, उनको बैलेंस करने में मदद करता है। अगर ये हार्मोन्स को बैलेंस करने में मदद करता है, कहीं ना कहीं जो थायराइड होता है वो भी हार्मोन के इम्बैलेंसिंग से ही जनरेट होता है, तो इसलिए इनडायरेक्टली ही सही, लेकिन ये थायराइड के प्रॉब्लम में भी मदद करता है। तो ये एक काम है इसका। अभी के लिए इतना ही। जो भी क्वेश्चंस हो, जो भी क्वेरी हो, आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा उन ग्रुप्स में, अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिए जहां आप चाहते हैं कि इस तरह के जो अवेयरनेस है लोगों में अपने स्वास्थ्य के प्रति वो फैले। Till then good bye, see you, take care, Jai RC.